हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल दिपाली कुकिंग जोन कैसे हैं आप सब आई होब आप सब बच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज हम बना रहे हैं हन्वर्ट सब्सक्राइब के सेलिब्रेशन के लिए ढोकला बना रहे हैं और यह देखिए हमने इसके लिए चारचम हम लिए हैथ चमश हल्दी लिए है टेस्ट कीकोडिंग हमने लिए हैं स्मय आदा चमश लिए साट्रविन और इसको हमने पैन में आड़ कर लिया है और हम इसमें डालेंगे एक कटोरी पानी डेड़ कटोरी बेसन में हमने एक कटोरी पानी लिया है यह मेजरमेंट बिल्कुल ठीक बैठता है यह देखे हमने बेसन इसमें आड़ कर लिया है हम इसमें अपनी चीनी को भी आड़ कर लेंग हालो है हाल की या को हम अंतरो है Are leave all 8 आं गार वे रहें हैर अंग दूशनी इस को एक चीनि घे ने Business हुआ है हम चिनी डाइक अ कंतर लिया है ँइस हमने था क्पार दूशने प्विध इस घृत हो रूंधा पर आप करेंगे यह देखिए तो हम इसको थोड़ा से मिला लेंगे और फिर हम इसमें अपना पानी आड़ कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा पानी आड़ कीजिएगा आपके बैटर में कोई लंस नहीं होना चाहिए कोई गुटली वगारा नहीं होनी चाहिए अच्छे से इसको आप पेस्ट बना लीजिए कि यह दिखिया हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिला लिया है हमें इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी टाइट लग रही है हम इसमें एक से डेड़ चमच पानी और आड़ करेंगे कि देखिये हमने इसमें एक चमच और पानी एड़ कर लिया है हम इसको भी अच्छे से चला लेते हैं और फ्रेंट्स आपको वीडियो कैसी लग रहे हैं जरूर बताईएगा सौरी कल वीडियो ने आप आई थी उसका भी एक रीजन है मैं आपको बताऊंगे अभी यह देखिये हमारा बैटर अच्छे से हमने अपना बैटर बना कर तियार कर लिया है देखिए इसकी कुछ ऐसी है तो हम इसको रेस्ट के लिए रख देंगे बीस मिनट के लिए तो फ्रेंट्स तब तक के लिए हम बना लेते हैं मूंकी दाल का हलवा यह इंस्टेंट मूंकी दाल का हलवा है यह देखिए हमने यह मूंकी दाल को पाउडर बना लिया है इसको ज्यादा पाउडर नी बनाना थोड़ा दर-दर रखिएगा और इसमें हमने चीनी क्वाट दूद लिया है मैं एक कटोरी और गी हमने सेम क्वाटेटी में लिया है आप इसमें कोई भी डॉय फ्रूट अड़ सकते हैं जो आपको पसंद है मेरे पास अभी अवेलमैंट से अवेलिबल थे असलिंग मूने इसमें करें हैं तो यह देखिए हमने अपनी कड़ाई में दो चम्मच गी एड़ कर लिया है कि गी मेल्ट होने देंगे हमने इगी बादाम को भूनने के लिए एड़ किया है कि बादाम हम थोड़े रोस्ट कर लेंगे यह देखिए इनको हलका सा रोस्ट कर लेजिए यह देखिए हमारे बादाम रोस्ट हो चुके हैं हम इनको निकाल लेते हैं तो हम इसमें थोड़ा घी और एड़ कर लेते हैं और हम इसमें एक चम्मच बेसन एड़ करेंगे यह ट्रिकट अपना ही है आपका मुंकी दल का लोब बहुत टेस्टी बनेगा अबका हलवाई भी इस strain जरूर आड़ Ke Robe of इसमें एक व्धा और और बहुतत अबका अधांधा तुछा पम्धां कि मुक्त हैं पोरी चमच भरके आड़ करना है और श्रूरस आक अड़ा तर्ष दो कर दिया हैं हम इसको चाना हुआ सबवक्तां जाइड हैं इसमें थोड़ा गी और एड़ कर लीजिए यह देखिए आपने दाल के पाउडर को अच्छे से भून लेते हैं कि यह देखिए हमारा दाल का पाउडर को भून रहा है तो यह देखिए फ्रैंट्स हमारा दाल का अच्छे से भून चुकी है इसमें जो कि अमने दर्दरी करके डाली थी इसमें अच्छे से ब्राउन हो चुकी है हम इसमें दूद अड़ कर देंगे आधा आधा करके आप दूद अड़ कीजिएगा मैंने थोड़ा दूद बचा लिया है पहले आप इसको अच्छे से मिक्स कर लिजिए उसके बाद आप दूद को बचे वे दूद को इसमें आड़ कर लिजिए इसमें पूरा एक कटोरी दूद मिक्स कर दिया है हम इसको अच्छे से चला लेंगे कि देखिए साइड से चिपक रहा है अम इससे अपना घी एड़ करेंगे इसकी किनारियों पर आप अच्छे से घी एड़ कर लिजिए एक एक चमच और इसको अच्छे से चला लेजिए यह देखिए हमारे हलवे ने कड़ाई को छोड़ दिया है अब हमारे हलवा चिपक नहीं रहा है ज्यादा आपके उसको अच्छे से भूनना है इस स्टेज पर हम इसमें अपनी चीनी को आड़ कर देंगे यह देखिए हमने अपनी चीनी को इसमें आड़ कर दिया है हम इसे चीनी के साथ भी अच्छे से भून लेंगे को फ्रेंट्स कल मैंने राजिस्थानी थाली बनाई थी और उसकी वीडियो मेरे से ही डिलीट हो गई थी तो इसलिए कल वीडियो ने आप आई थी कोई नहीं आपके लिए नेक्स टाइम फिर से वह थाली बना कर त्यार क करूंगी कि यह देखें हमने इसको अच्छे से भून लिया है कि अब इसको बाकी बचेगी को भी दीरे-दीर गरके इसमें एड़ कर लेंगे अच्छे से चलाते हुए फ्रेंड्स हमारे सौ सब्सक्राइबर हुए हैं तो उसकी छोटा सा सेलिब्रेशन हम कर रहे हैं आप लोगों की वजह से यह सब हुआ है हमारी फैमिली आज सौ जनों की कम्प्लीट हो चुकी है हमारे साथ अपना साथ यह बनाए रखिए हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए यह देखिए हम बचाओगी भी इसमें आड़ कर लेंगे आप लोग हमारे साथ यह जुड़ते रहिए नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कमेंट करके बताइएगा आपको आज काई छोड़ टू सा सेलिब्रेशन कैसा लगा अब हमने इसमें अपने आलमंड को एड़ कर लिया है आप इसमें काजू पिस्ता किश्मिस कुछ भी डाल सकते हैं जो आप खाना पसंद गरते हैं यह देखिया हमारा हल्लवा बन कर तेयार है तो यह देखिये फ्रेंट्स हम बना रहे हैं चावमीन आपको रेस्टरेंट वाला स्वाद घर में ही मिलने वाला है आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है आप भी घर में अराम से बना सकते हैं इसको बहुत ही आसानी से बन जाती है यह हमने पत्ता को भी लिया है Crabbage यह हमने कैपसिगम लिया है यानि के शिंमला मिर्च अनियम लिया है प्याज और कैरीट लिया है यानि गाजर यहह हमने काली मिर्च लिया है कि टेस्ट के कॉर्डिंग और यह हमने सोया सॉस और वाइट विनेगर लिया हुआ है पाइज कर लिए था आप है कि आमने कडाई में दो छमच और रिफाइनड डॉल यूज चाहे है कि हमने डॉल इसमें डॉल इसमें अड़ कर लिया था आप इसमें वैसे रिफ से डग़ि कर लेंगे और हम अपनी शिमला मिर्च वीज में आड़ कर लेते हैं हम प्याज और शिमला मिर्च को हलका से साटे कर लेते हैं तब तक कि हमारी प्याज ट्रांस्पेरेंट नहीं हो जाती यह देखिए हमारी प्याज अच्छे से ट्रांस्पेरेंट हो चुकी है और इसमें गाजर और पत्ता गुबी को भी आइड कर लेते हैं हमने पहले गाजर आइड कर दिया और अब पत्ता गुबी आइड कर रहे हैं इसको भी अच्छे से हम इसके साथ भून लेते हैं इसको सिर्फ एक मिनट के लिए भून लीजिए आपकी सब्जियां अच्छे से सौटे हो जाती हैं यह देखिए हमारे सब्जियां भून करके तयार हैं अगर आपके बच्चे वैजिस नहीं खाते हैं तो आप इस तरह से खिला सकते हैं आप गया हम इसमें अपनी चौमिन कर लेते हैं है अच्प मन को अबाल लिया था सिर्फ हमने इसको दो से तीन मेंट के लिए गरम पानी में डालकर बॉयल कर lिया था उसके बाद हमने इसमें एक चम्मच रिफाइंड डालकर इसको ठंडा करने के लिए रख दिया था इसलिए इतनी खिली-खिली हो गई है यह देखिए कितने अच्छी लग रही है और में अपने प्याज और काली मिर्च सॉरी नमक और काली मिर्च को भी आड़ कर लिया है और में डाल रहे हैं सोया सोंस दो चम्मच और में डालेंगे हम सफेश सिर का वाइट विनेगर डेड़ चम्मच मैंने कैच का यूज किया है आप चाहें तो कोई भी यूज कर सकते हैं जो आपके यहाँ पर इजी ली अवेलबल हो जाए हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं प्रेंट्स आपको राजिस्थानी धाली फिर से देखनी है अगर तो मिरे को कमेंट जरूर किजिएगा मैं फिर से आपके लिए जरूर बनाऊंगी कोई ने एक बारे डिलीड हो गई तो कि यह देखिए हमारी चावमिन अच्छे से बन कर तयार है कितनी यम्मी लग रही है तो चलिए फ्रेंट्स अब हम अपने ढोकले की तयारी कर लेते हैं यह हमने पानी रख दिया है उबलने के लिए लिए और हमारा पेश्ट भी अच्छे से तयार हो चुका है चीनी भी अच्छे से हूल चुकी है और हमने यह जिसमें हमने यह ट्रांसफर करना है जिसमें हमने यह पकाना है वह बाउल को को हमने ओयल सच्छी से ग्रीस कर लिया है कि यह देखिए हम इसमें इनो फ्रूट सॉल डालेंगे यानि यह इनो डालेंगे हम इसमें पूरा एक पैकेट आइड कर देंगे में पूरा एक पैकेट आइड हो जाता है यह एकदम परफेक्ट मेजिर्मेंट है आप इस तरह से बनाएंगे आपका ढोकला कभी खराब नहीं होगा आप भी जरूर्ट रहें कि जिएगा अगर आपको यह अच्छा लगे तो हम इसको अच्छे से चला लेंगे ज्यादा इसको फैटना नहीं है सिर्फ आपको यह मिक्स करना इसमें अच्छे से ताक्कि हमारा इनो अच्छे से मिक्स हो जाए देखिए हमारा बैटर डबल हो चुका है अब इसको बावल में ट्रांसफर कर लेते हैं कि यह देखिए हम इसको अब इसमें अराम से रख देते हैं आपका हाथ ने जले अराम से रखेगा और हम इसको लिट लगा कर दख देंगे हम लिट के पीछे इसमें कपडा लगा लेंगे कोई साफ कपडा लगा लीजिए आप यह देखिए हमने किचन टावल लगा लिया है इसमें अब इसको रख देंगे ताकि ओयल वापस से हमारे ढोकले में नहीं गिरे इसमें भाब बन जाती है और पानी ढोकले में गिरने लगता है तो इससे आपके ढोकले में पानी नहीं गिरेगा फ्रेंट्स आप इसको 20-25 मिनुट तक मत छेड़ेगा उसके बाद आप चैक कर सकते हैं आपका ढूकला पका है ये नहीं हम इसका तड़का बना कर त्यार कर लेते हैं तब तक कि हमारे तड़का भी ठंडा हो जाएगा हमने इसमें डेड़ चमच रिफाइन डॉल लिया है इस हमने चार हरी मिर्च ली है बिच में इसे काट ली है इसको भी हमने आड़ कर दिया है और हम इसमें पानी आड़ करेंगे पानी फ्रेंट्स हमने डेड़ गिलास में यूज करेंगे कि देखिया हमारी मिर्च अच्छे से बुन चुकी है राइब अच्छे से तड़क गई है मैं इसमें पानी आड़ कर लेते हैं हमने इसमें डेड़ गिलास पानी आड़ कर लिया है अब फ्रेंट्स आपको ढोकला कैसा लगता है मुझे जरूर बताईएगा यह हम इसमें तीन चमच चीनी आड़ कर लेते हैं हम इसमें एक चौथा चमच नमक आड़ कर लेते हैं और हम इसमें चौथा चमच साट्रिक एसिड एड़ करेंगे यह देखिए बस हमें तीन चीजी इसमें एड़ करनी है और हम पानी को बॉइल होने देएंगे यह देखिए हमारा पानी अच्छे से बॉइल हो गया है और हम फिलेम का उफ कर देते हैं तो चलिए फ्रेंट्स हमारे ढोकले को रखे हुए 25 मिनट हो चुके हैं कि 25 से 30 मिनट में आपका ढोकला बनकर त्यार हो जाता है यह देखिए हमने पहले चेक किया था तो ढोकला अंदर से कच्छा था यह हमने चेक किया हुआ है अब पांच मिनट राद फिर से इसको चैक कर रहे है तो देखिए नाइफ एकदम क्लियर निकला है तो इसका मतलब हमारा ढोकला बनकर बिल्कुल तेयार है अच्छे से पक चुका है हम इसको ठंडा होने देंगे 10 मिर्ट के लिए यह देखिए फ्रैंस हमारा ढोकला कितना स्पॉंजी बना है आप 10 मिर्ट के लिए इसको रख देंगे अराम से आपका रिमूव हो जाएगा कि देखिए हम अपने डोकले को काट लेते हैं कितना दानेदार एकदम सॉफ्ट हमारा डोकला बनकर तियार हुआ है आप जरूर ट्राइ किजिएगा कैसे लगा आप में जरूर बताईएगा कि देखिए कितनी अच्छी जालियां बनी है अंदर हमारे डोकले में आप भी से जरूर ट्राइगा सकते हैं कि एकदम स्पॉंजी खट्टा मीठा ढूकला बनकर हमारा रेडी है अब मिसको इसके ओपर हम वह तड़की वाला पानी डाल देते हैं जो कि हमने हलका ठंडा करा था बाजार जाने के जरूरत नहीं है अब घर में भी बना कर खा सकते हैं आम से किस-किस को ढोकला बनाना आता है और कौन मेरी तरह बनाता है मुझे जरूर बताईएगा वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा कमेट कीजिएगा मेरे चैनल दिपाली कुकिंग जोन को सब्सक्राइब कीजिएगा यह दिखिए आम इसमें अपनी गुरूइन चिलीज डाल लेते हैं अब हम इसमें हम इसको गार्निश करेंगे हरे देनिये के साथ यह देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही और खाने में तो बहुत टेस्टी है यह देखिए कितना सॉफ्ट जालीदार हमारे ढोकला बन कर त्यार हुआ है आप भी बनाएए खाईए और अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा यह देखिए फ्रेंट्स हमारे सौ सब्सक्राइबर का छोटू से सैलिब्रेशन आपको कैसा लगा जरूर बताईएगा हमारी तीनों डिश्रिज आपको कैसे लगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताईएगा आया अब भी आकर टेस्ट कर लिजिए वीडियो को पूरा देखिएगा सुरूर से लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू